जो भेद की बातें हैं, जो परमेश्वर ने भेद उसके ऊपर खोले हैं, एक पुस्तक है, उसको एक पुस्तक दी गई है और कह रहा है कि तू उसको लिख ले सारी बातों को। प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको बहुत से आशीष दे, आमीन। हम बात कर रहे हैं प्रकाशितवाक्य की पुस्तक के विषय में। प्रकाशितवाक्य के इस श्रृंखला में आप सबका स्वागत है। प्रकाशितवाक्य की पुस्तक के 7 भाग है, जिसके दूसरे भाग के विषय में हम बात कर रहे हैं, 7 कलीसियाओं के नाम पत्र। हम बात कर रहे हैं प्रकाशितवाक्य 1 अध्याय के 10वें भाग के बारे में। पिछले संदेश में हमने प्रकाशितवाक्य 10 के 3 भाग देखे थे। एक तो प्रभु के दिन, दूसरा आत्मा में आ गया, और तीसरा अपने पीछे बड़ा तुरही का सा शब्द ये कहते सुना। जी हाँ, पिछले 2 भाग हम सुन चुके हैं। पिछले संदेशों में हमने देखा कि आत्मा में आ गया, यानी यूहन्ना कैसे आत्मा में आ गया, उसमें आत्मा में आ जाने का अर्थ क्या है, ये हमने पिछले संदेशों में सीखा। आज हम सीखेंगे प्रकाशितवाक्य 1 अध्याय उसका 10 पद भी और 11वां पद भी। 10 पद क्यों सीखेंगे? क्योंकि इसका तीसरा जो भाग है, जैसे कि हमने पिछले संदेश में भी ये बताया कि इसका जो तीसरा भाग है कि मैंने अपने पीछे बड़ा तुरही का सा शब्द ये कहते सुना, ये भाग जो है ये प्रकाशितवाक्य 1 अध्याय 11 पद से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, पहले हम इसको पढ़ लेते हैं जिससे आपके समझ में आ जाए। दोनों पदों को हम पढ़ लेंगे। मैं प्रभु के दिन आत्मा में आ गया और अपने पीछे तुरही का सा बड़ा शब्द ये कहते सुना, जो कुछ तू देखता है उसे पुस्तक में लिखकर सातों कलीसियाओं के पास भेज दे, अर्थात इफिसुस और स्मुरना और पिरगमुन और थुआतीरा और सरदीस और फिलदिलफिया और लौदीकिया कलीसिया को, यानी इनको जो है वो लिखकर जो कुछ भी तूने सुना है। अब यहां पर जो है मुख्य रूप से 4 भाग है। पहला जो 10वें पद का जो है तीसरा भाग है तुरही का सा बड़ा शब्द ये कहते सुना, ठीक है। और दूसरा भाग है जो कुछ तू देखता है, तीसरा है उसे पुस्तक में लिख ले, और चौथा है 7 कलीसियाएं, ठीक है। सबसे पहले हम एक चीज पढ़ेंगे कि पहला जो पद है तो सॉरी पहला जो भाग है तुरही का सा बड़ा शब्द ये कहते सुना। आप देखें, आप जब परमेश्वर के वचन में जब आप पढ़ेंगे, जब आप परमेश्वर के वचन में जाएंगे तो वहां लिखा है, फिर मैंने तुरही का सा बड़ा शब्द ये कहते सुना, फिर मैंने तुरही का बड़ा शब्द सुना, फिर मैंने महा नरसिंगे का शब्द सुना है। यहाँ पर ऐसे बहुत से चीजें हैं सुना है। ऊंचे शब्द से उसने कहा, ऊंचे शब्द से पुकार कर कहा, बड़े शब्द से पुकार कर कहा, गरजने का शब्द हुआ, महानंदों का बड़ा शब्द हुआ, महाशब्द हुआ, पुकारने वाले का शब्द हुआ। ऐसी बहुत से वाक्य जो है आपको परमेश्वर के वचन में जो है वो सुनने को मिल जाएंगे। आप जानते हैं इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या होता है जी? देखिए, इसका मतलब क्या होता है कि परमेश्वर जो है ये शब्द इसलिए लिखे गए हैं कि परमेश्वर ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, या तुरही का सा बड़ा शब्द हुआ, यानी दूर तक वो आवाज गई है कि जो संदेश परमेश्वर संदेश वाहक को देना चाहता है वो बिल्कुल स्पष्ट तरीके से साफ शब्दों में सुन ले, उसे किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन ना हो। वो यहां पर जो परमेश्वर का ये बताने का मतलब है कि दुनिया की कोई आवाज उसके कानों में ना पड़े, सिर्फ मेरी और मेरी आवाज जो है वो उसको सुनाई दे। और इसलिए जो है ये बड़े जोर का शब्द, ऊंचा शब्द या तुरही का सा बड़ा शब्द जो है वो हुआ। तो इसका मतलब यही कि जो परमेश्वर कह रहा है सिर्फ वो उसको सुने, उसके कहे हुए एक एक शब्द को सुनने पाए, कोई और शब्द ना सुनने पाए। यानी दुनिया के मतलब वो अगर कहीं पर खड़ा कोई और आवाज दे रहा है या कोई और पुकार रहा है या कोई और अपनी बात कह रहा है, तो वो सारी बातें उस आवाज के आगे क्या हो, फीकी पड़ जाए, वो उसके कानों तक ना पहुंच पाए। यहां पर जो अर्थ है इसका वो यही है कि परमेश्वर पूर्ण रूप से अपनी बात को स्पष्ट तरीके से बताना चाहता है। दूसरा इसका पॉइंट है कि जो कुछ तू देखता है। अब यहां पर देखिए, सबसे पहली बात क्या है, परमेश्वर कहता है कि तूने जो कुछ भी देखा है, उस समय कलीसिया में क्या चल रहा था, कैसा कलेश था, क्या हो रहा था, और परमेश्वर उसको क्या दिखा रहा है पतमुस टापू पर क्या होने जा रहा है, भविष्य में क्या होने जा रहा है, यानी जो कुछ भी एक एक चीज वहां पर कह रहा है कि अब यहां पर जो है कि जो कुछ भी तू देखता है, जो कुछ देखने का मतलब है कि वो छोटी सी छोटी बात भी आपको, इसलिए प्रकाशितवाक्य की पुस्तक में या पूरी बाइबल के अंदर अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एक छोटी सी छोटी बात भी मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि सारा जो परमेश्वर का वचन है पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखा गया है। 40 लोगों ने लिखा है, अलग अलग लोगों ने लिखा है, मगर आप ध्यान करना इन 40 लोगों ने एक छोटी सी छोटी बात पर भी ध्यान दिया है। आपको भी इस बात का मायने क्या है, इसका क्या हो सकता है, ये लिखने की क्या जरूरत है। मगर जब उसके बारे में पढ़ते हैं, जब उसकी गहराइयों में जाते हैं, तो कहते हैं ये छोटी सी बात हमारे लिए है, परंतु हमारे जीवन के लिए कितनी अहम है, इस संसार में इसका कितना महत्व है, ये बात जो है समझ में आती है। इसलिए परमेश्वर यूहन्ना से कहता है कि जो कुछ भी तू देख रहा है, हर एक चीज को, अगर तुझे आंगन दिखाई दे रहा है या मैदान दिखाई दे रहा है, मैदान में घास दिखाई दे रही है, घास कहाँ पर पीली है, कहाँ पर सूखी है, कहाँ पर बिल्कुल हरी घास है, वो सब कुछ तुझे देखना है। कौन सा पेड़ लगा हुआ है, कौन सा पेड़ मुरझाया हुआ है, कौन सा पेड़ सूख गया है, कौन सा पेड़ जो है आधा कटा हुआ दिखाई दे रहा है, कौन सी चिड़िया उड़ रही है, कौन से कौवे बोल रहे हैं, क्या है, सब कुछ जो तू देख रहा है और तुझे जो दिखाई दे रहा है उसको वैसे ही लिखना। मेरा ये समझाने का मतलब था, उदाहरण देकर इन बातों को आपको समझा रहा हूं कि क्या चीज़ कैसा देखना होता है परमेश्वर में और क्या क्या चीज़ लिखना। तो यूहन्ना ने हर वो चीज़ को देखा है, छोटी सी छोटी चीज़ को, बारीक से बारीक चीज़ को देखकर उसने उन चीज़ों को एक्सप्लेन किया है, परमेश्वर ने जो उसे दिखाया है, जो उसे समझाया है। तीसरा है उसे पुस्तक में लिख ले। अब यहां पर ध्यान देने की बात है कि यूहन्ना क्या कहता है, वह कहता है कि उसे इस पुस्तक में जो है वो लिख ले, अर्थात उन बातों को जो भेद की बातें हैं, जो परमेश्वर ने भेद उसके ऊपर खोले हैं। एक पुस्तक है, उसको एक पुस्तक दी गई है और कह रहा है कि तू उसको लिख ले सारी बातों को। उसको अब पासमोस टापू पर पुस्तक समेत तो डाला नहीं गया था, कोई पेन और दवा देकर तो डाला नहीं गया था। भाई किसी को अगर जेल में या कहीं डाला जाएगा तो ये थोड़ी है कि उसको किताबें उताबें देकर डाला जा रहा है। तो यहाँ पर ये सारी चीजों का बंदोबस्त कौन कर रहा है? यहाँ सारी बातों का जो है बंदोबस्त परमेश्वर कर रहा है। वो दिखाता है कि वो परमेश्वर उसको दिखाता है और समझाता है और वो एक पुस्तक में जो है वो सीधे लिखता है। आप सोचें कि कितने भेद भरी बातें हैं जो परमेश्वर ने खुलासा की हैं कि उसको पूरा उसकी एक पुस्तक बन गई। अब हमारे पास क्या है, हम अगर देखें तो ये प्रकाशितवाक्य की पुस्तक जो है 22 अध्याय जो है ये एक कहते हैं पुस्तक है, मगर सही माने में वो पुस्तक बहुत बड़ी है, बहुत रहस्य हैं, बहुत सी चीजें जो उसमें खोले गए हैं। इसलिए जब परमेश्वर उन पुस्तक के बारे में पढ़ता है तो वह अपने रहस्य को उसमें से लोगों के ऊपर प्रकट करता है कि परमेश्वर कैसा देता है। फिर लिखा है बाइबल में बहुत सी पुस्तकों के नाम दिए गए हैं, देखिए, और ये बिल्कुल सही बात है। उनमें परमेश्वर की बहुत सी बातें हैं जिन्हें हम लोग नहीं जानते, बहुत सी बातें लिखी नहीं गई हैं, यदि लिखी जाती तो ये पुस्तक जो है संसार में भी नहीं समाती। बहुत सी पुस्तकें बाइबल में बहुत सी पुस्तकों के नाम लिखे गए हैं, मक्काबियों का है, बारूक का है, ग्रंथ है जो लिखे गए हैं, और भी बहुत सी पुस्तकों के नाम है जिसे हम नहीं जानते हैं। यूहन्ना 21:25 में क्या कहता है, और भी बहुत से काम हैं जो यीशु मसीह ने किए, यदि वे एक एक करके लिखे जाते तो मैं समझता हूं कि पुस्तकें जो लिखी जाती वे संसार में ना समाती हैं। बिल्कुल साफ लिखा है। मैं इसका यूहन्ना 20 का 30 पद भी जरा सुन लीजिएगा, परमेश्वर का वचन क्या कहता है। जी हाँ, यूहन्ना 20 का 30, यीशु ने और भी बहुत से चिन्ह चेलों को के सामने दिखाए जो इस पुस्तक में लिखे नहीं गए हैं। जी हाँ, बहुत सी चीजें जो है जो हमारे पास बाइबल है, बहुत सी बातें जो है यीशु मसीह की, परमेश्वर की बहुत सी ऐसी बातें जो लिखी नहीं गई। प्रकाशितवाक्य की ऐसी बहुत सी बातें हैं जो इसमें नहीं है। इसमें बहुत मेन मेन चीज जो है वो दी गई है। अब हम इसलिए कहते हैं बहुत सी ऐसी पुस्तकें हैं जिसमें अगर आप बाइबल को पढ़ेंगे, बाइबल में बहुत सी पुस्तकों के नाम भी दिए गए हैं। तो परमेश्वर की बहुत सी गुण बातें हैं, बहुत सी चीजें हैं जो लिखा है। यहाँ तक कि मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप पढ़ेंगे हनोक ने भी भविष्यवाणी करी है। जी हाँ, हनोक की भविष्यवाणी कहाँ है? बहुत सी चीजें हैं। हम इसमें पढ़ लेते हैं, इसको वो कर लेते हैं, हम सोचते हैं कि हम बहुत कुछ जान गए। जी अभी बहुत कुछ नहीं। हाँ, परमेश्वर का आत्मा जब सिखाता है, बताता है, तो यूहन्ना हो या कोई भी भविष्यवक्ता हो या कोई भी प्रभु का लोग हो, वो बहुत से रहस्य को जब परमेश्वर का आत्मा उसके ऊपर प्रकट करता है, वो तभी जान सकता है, तभी वो सीख सकता है, तभी वो लोगों को सिखा सकता है और लोगों को बता सकता है। यहाँ पर हम बात करेंगे चौथी जो बात है, सात कलीसियाएं। देखिए, अब मैं सात कलीसियाओं के बारे में आपको बता चुका हूँ, बहुत सी चीज़ें हैं सात कलीसियाओं के बारे में। हमने पहले भी कुछ थोड़ा सा बहुत वर्णन किया है, खासतौर से तुर्की के विषय में। तुर्की के एशिया वाले भाग में, जिसको अनातोलिया कहते हैं, पौलुस ने 65 से लेकर 67 या 68 एडी में सात कलीसियाओं की स्थापना की थी। जी हाँ, सात कलीसियाओं की स्थापना की थी। परंतु इसके साथ साथ पौलुस ने और चेलों ने बहुत सी कलीसियाओं की स्थापना की। जी हाँ, अगर हम परमेश्वर के वचन को खासतौर से प्रेरितों के काम नामक पुस्तक को पढ़ेंगे या पत्रियां पढ़ेंगे, उसके अंदर बहुत सी और कलीसियाएं स्थापित हो चुकी हैं। और बहुत सी कलीसियाएं कम से कम कितनी मैंने जो गिनी है, लगभग बता रहा हूं मैं आपको, ये सात कलीसियां मिलाकर बता रहा हूं, लगभग 40-45 कलीसियाओं की स्थापना जो है उस समय हो चुकी थी। कलीसिया का मतलब ये नहीं होता बिल्डिंग, या ये ध्यान रखिएगा, यानी जो मसीह विश्वासियों के समूह को कलीसिया कहा जाता था, चाहे वो इफिसुस में हो, चाहे वो कहीं पर भी हो, उनको जो है, जैसे आप फॉर एग्जांपल आप जहाँ रहते हो, जिस शहर में रहते हो, उस शहर में उस कलीसिया का जो विश्वासी हैं उनको विश्वास की कलीसिया उस शहर के नाम से जाना जाता था, बिल्डिंग के नाम से नहीं। आज हम लोग जो है बिल्डिंग के नाम से जाने जाते हैं। जी हाँ, परमेश्वर का वचन कहता है। तो यहाँ पर 40-45 कलीसियाओं की स्थापना जो है वो हो चुकी है। और मगर इन 40-45 से कलीसियाओं के बीच में सिर्फ वो इन सात कलीसियाओं के बारे में बात करता है। आखिर ये सात कलीसियाओं की विशेषताएं क्या है? देखिए, बहुत सी बातें अभी सीखनी है। अभी सात कलीसियाओं का चैप्टर जो है वो खत्म नहीं होता है, क्योंकि प्रकाशितवाक्य 2 अध्याय और 3 अध्याय में वो सातों कलीसियाओं के बारे में वर्णन है। परमेश्वर का वचन जो है वो उन भेदों को खोलता है। सात कलीसियाओं का भेद क्या है? ये सात कलीसियाएं क्या है? ये कलीसियाएं किस बात पर आधारित है? क्या पुराने नियम से इसका कोई संबंध है? ध्यान दीजिएगा, ये सात कलीसियाएं जो है किस बात पर आधारित है, इनका क्या पुराने नियम से कोई संबंध है? आपने कभी सोचा कि पुराने नियम से इस कलीसियाओं का संबंध क्या होगा? जरा ध्यान दीजिएगा, सात कलीसियाओं का भेद प्रकाशितवाक्य 1 अध्याय उसका 20वां पद है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर लिखा हुआ है प्रकाशितवाक्य 1:20, अर्थात उन सात तारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दाहिने हाथ में देखा था, और उन सात सोने की दीवटों का भेद, वे सात तारे सात कलीसियाओं के दूत हैं और वे सात दीवट सात कलीसियाएं हैं। देखिए सात दीवट जो हैं, अब वो क्या है, वो सात कलीसिया ये प्रभु यीशु मसीह के दाहिने हाथ में है। जब आप इसका 12वां पद पढ़ेंगे ना, प्रकाशितवाक्य 1:12 पद पढ़ेंगे, तब मैंने उसे जो मुझसे बोल रहा था देखने के लिए अपना मुंह फेरा और पीछे घूमकर मैंने सोने की सात दीवटें देखी। यहाँ देखिए सात दीवटें देखी जो परमेश्वर जो है उनके बीच में घूम रहा है। ये सात दीवटें जो थी ये कहाँ रखी जाती थी? अब यहाँ पर जो है बड़ा ध्यान देने की बात है। ये सात दीवटें जो हैं, यहाँ लिखा ना, ये जो सात दीवटें हैं ये सात कलीसियाएं हैं। सात दीवटों के बीच में प्रभु यीशु मसीह जो है वो फिर रहा है, ये समझने की बात है। जब आप निर्गमन 25 अध्याय 31 से 40 तक, निर्गमन 37 अध्याय 17 से 24 तक पढ़ेंगे, तो जब आप इन पदों को पढ़ेंगे तो यहां पर जो है प्रभु यीशु मसीह ने या परमेश्वर ने जो है मूसा को स्वर्गीय वस्तु का नमूना दिया है कि तू बनाना। ये जो सात दीवट है ये स्वर्गीय वस्तु का नमूना है। ये जो थे ये पवित्र स्थान में रखे जाते थे, सात दीवट जो थे, और इनके ये दीवट थे, इनके ऊपर जो थे सात दिए रखे जाते थे। जी हाँ, सात जो दीपक थे वो रखे जाते थे। और ये दीवट जो थे ये वो स्थान था जिस पर दीपक रखे जाते थे, और ये प्रत्येक दिन जो था परमेश्वर के समक्ष जो था वो जलाए जाते थे। कौन से? यानी उस तंबू में, चाहे वो मूसा के द्वारा बनाया गया तंबू हो, चाहे वो सुलेमान के द्वारा बनाया गया मंदिर क्यों ना हो, उन मंदिर में जो पवित्र स्थान होता था उसमें ये सात दीवट होते थे, और इन सात दीवटों पे जो थे सात दीपक होते थे। परंतु ये सात दीवट जो हैं ये सात कलीसियाओं का रूपांतर है, ये सात कलीसियाओं का रहस्य है, ये सात कलीसियाओं का प्रगटीकरण है, या ये सात कलीसियाओं को प्रकट करता है जो पवित्र स्थान में थे। अब वहां पर जो है, अब इसके रहस्य को समझने की बात है। इसके साथ दीवटों का जो रहस्य है, जब अब जो दीपकों का रहस्य है, ये दीपकों का रहस्य क्या है? जो दीवट जो थे, दीवट के ऊपर जो दीपक रखे जाते थे, ये क्या थे? यहाँ मैं बताना चाहता हूँ। यहाँ प्रकाशितवाक्य 4:5 में हम एक बार फिर से इसकी चर्चा करेंगे। एक बार कर चुके हैं शायद, अगर आप मेरे पिछले संदेशों को पढ़ेंगे तो उसमें हम इस बात की चर्चा कर चुके हैं। इस पद की जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ, प्रकाशितवाक्य 4:5, उस सिंहासन में से बिजलियां और गर्जन निकलते हैं और सिंहासन के सामने आग के सात दीपक जल रहे हैं, वे परमेश्वर की सात आत्माएं हैं। अब यहां पर ध्यान देने की बात है, ये जो सात कलीसियाएं हैं, सात दीवट हैं, ये क्या है? ये सात आत्माएं हैं। और ये सात आत्माएं क्या है? ये कार्य करती हैं इस पृथ्वी के ऊपर, परमेश्वर का कार्य कर रही हैं। और ये इन्हीं रूप में जो है, ये देखेंगे जब हम प्रकाशितवाक्य 2 अध्याय और 3 अध्याय को जब आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरीके से इनको समय में डिवाइड किया गया, बांटा गया है समय में, और कैसे हर समय में परमेश्वर का आत्मा जो है किस तरीके से कार्य कर रहा है और क्या कार्य कर रहा है, ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। मगर मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आप निर्गमन 27 अध्याय 20 से 21, निर्गमन 40 का 24 से 25 तक और लय व्यवस्था 24 अध्याय 1 से 4 पद तक पढ़ेंगे, तब आप पढ़ेंगे ये 7 दीपक जो थे यहोवा के सामने जो थे इन दीवटों के ऊपर रखे रहते थे और प्रत्येक दिन जो थे शाम से लेकर सुबह तक ये जलते रहते थे, ये बुझते नहीं थे। शाम से देखिए, शाम को इनमें तेल और डाल के इनको जला दिया जाता था और ये सुबह तक जो थे ये जलते रहते थे और इनको हटाया नहीं जाता था। परमेश्वर का वचन जो है इस बात को बताता है। तो आपने देखा कि ये जो 7 दीवट हैं, ये 7 कलीसियाएं हैं प्रकाशितवाक्य 1 के बीच में। तो ये जो 7 कलीसियाओं के नाम पत्र लिखा जा रहा है, ये अभी से इसकी योजना तैयार नहीं की गई है। इसकी योजना जो है परमेश्वर ने शुरू से आरंभ से तैयार करी है, जब उसने महापवित्र स्थान को, पवित्र स्थान को बनाया था और मूसा को वो तंबू बनाने के लिए, तंबू का पवित्र स्थान बनाने के लिए सौंपा था। और ये जो तंबू का पवित्र स्थान, ये जो है कहां पर है? स्वर्गीय पवित्र स्थान की बात हो रही है, जो हमने प्रकाशितवाक्य 4 के 5 में पढ़ा। यानी मेमने के सिंहासन के सामने जो है वो 7 दीपक जो है वो जल रहे हैं। ये 7 आत्माएं हैं जो मेमने के सामने खड़ी, यानी यहाँ पर जो दीपक है ये एक स्थान है उन आत्माओं का जिसमें वह प्रवेश करती है, वो परमेश्वर की वो आत्माएं जिसमें कार्य करती हैं परमेश्वर की आत्माएं, और जो उस परमेश्वर के उन सारे कामों पर आधारित हैं। तो इसलिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये 7 जो कलीसियाएं हैं ये अन्य कलीसियाओं से हटकर है। ये विश्वासियों के समूह नहीं है, बल्कि ये परमेश्वर की एक योजना के अंतर्गत एक समय, इन 7 समय को निर्धारित किया गया है कि परमेश्वर की वो सातों आत्माएं जो स्वर्ग के अंदर प्रभु यीशु मसीह के सामने 24 घंटे खड़ी रहती हैं और उसकी आराधना और स्तुति के लिए और उसकी आज्ञाओं को पाने के लिए, उसके कार्य को सिद्ध करने के लिए खड़ी रहती हैं। ये वो 7 आत्माएं उन 7 कलीसियाओं का मतलब यानी 7 समय काल के अंतर्गत उस कार्य को वो कर सके। ये वो है। यहां पर इन 7 कलीसियाओं का ये भेद है। इससे 7 कलीसियाओं का मतलब यह है। आगे जब हम सीखेंगे कैसे परमेश्वर ने इन 7 कलीसियाओं के माध्यम से एक महान संदेश हर समय के लोगों को भेजा है और कैसे डिवाइड किया है, तब हमें पता चलेगा कि परमेश्वर का भेद सही में क्या है। प्रभु इस वचन के द्वारा हम सबको आशीष दे। आमीन।